Hello दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस नए Video Lecture में। आज की इस Video Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं horn type loudspeaker के बारे में, ठीक है। तो इस Video Lecture में आपको बहुत सारा नॉलेज मिलने वाला है। Horn type loudspeaker exam के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में पूछ सकता है कि horn type loudspeaker क्या होता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल बताइए, ठीक है। तो horn type loudspeaker बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि horn type loudspeaker में कौन-कौन से टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक हम लोग का रहेगा basic. Horn type loudspeaker का बेसिक नॉलेज सबसे पहले रहेगा। दूसरा इसका कंस्ट्रक्शन, इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है, इसका कंस्ट्रक्शन कैसे होता है, इसको कवर करेंगे। तीसरा टॉपिक हम लोग का रहेगा एलिमेंट्स। जो horn type loudspeaker है उसमें कौन-कौन से एलिमेंट यूज होते हैं उसको हम लोग देखने वाले हैं। अगला जो हम लोग का टॉपिक रहेगा वो वर्किंग प्रिंसिपल। तो हॉर्न टाइप जो loudspeaker होता है वो कैसे वर्क करता है, इसको हम लोग आ-, बहुत ही आसान शब्दों में समझेंगे, बहुत ही आसानी से समझ लेंगे। और एक बार इसके वर्किंग प्रिंसिपल को समझ लिए तो एग्जाम में आप ज़रूर से ज़रूर लिख पाएंगे उसको, ठीक है। अगला जो पॉइंट है हम लोग का characteristic, horn type loudspeaker के कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे कि कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक होते हैं और कितना होता है। इसके बाद अगला जो हम लोग का टॉपिक है वो एडवांटेज है और डिसएडवांटेज है। जो horn type loudspeaker है, कोई भी चीज़ रहता है तो इसका कुछ एडवांटेज रहता है और कुछ डिसएडवांटेज भी रहता है, ठीक है। क्योंकि कोई भी चीज़ अपने आप में परफेक्ट नहीं होती है, तो उसके कुछ एडवांटेज होते हैं, कुछ डिसएडवांटेज होते हैं। तो जो हॉर्न टाइप के लाउड, जो horn type loudspeaker है उसका हम लोग एडवांटेज देखे, देखेंगे पहले, फिर उसका डिसएडवांटेज देखेंगे कि क्या इसमें कमी रह गई है। इसके बाद इसका एप्लीकेशन देखेंगे, ठीक है। लास्ट में जो लास्ट पॉइंट हम लोग का रहेगा वो इसका एप्लीकेशन, जो horn type loudspeaker है कहाँ कहाँ पे यूज हो रहा है, कहाँ कहाँ इसका एप्लीकेशन है। इन सारे टॉपिक को हम लोग बारी बारी से कवर करेंगे और वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इसके बाद हम लोग समझते हैं, सबसे पहला हम लोग का जो पॉइंट है वो बेसिक है। Basic of horn type loudspeaker, जो horn type loudspeaker है उसका बेसिक नॉलेज सबसे पहले है। तो यूजिंग मूविंग कॉयल, तो horn type loudspeaker में लोग यूज करते हैं एक मूविंग कॉयल का, ठीक है। अगला point indirect radiating loudspeaker होता है। तो जो horn type loudspeaker होता है वो एक तरह का इनडायरेक्ट रेडिएटिंग loudspeaker होता है। इनडायरेक्ट रेडिएटिंग loudspeaker कहने का मतलब क्या है कि जो यहाँ से साउंड जनरेट होगा, ठीक है, उसको सीधे एयर में रेडिएट ना करके किसी चैम्बर में उसको रेडिएट करते हैं, ठीक है। जो हॉर्न लगा होता है उस हॉर्न में, उस चैम्बर में पहले रेडिएट होता है जो साउंड होता है, उसके बाद से फिर एयर में रेडिएट होता है, इसलिए इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट रेडिएटिंग loudspeaker, ठीक है। अगला point, a horn loudspeaker which uses an acoustic horn to increase overall efficiency of driving elements. तो इसमें जो horn type loudspeaker है उसमें हम लोग एक हॉर्न का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसका काम क्या होता है कि ओवरऑल जो इसकी इफिशिएंसी है उसको बढ़ा देता है। तो जो हॉर्न है उसका यूज हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्या ज़रूरत है हॉर्न का यूज़ करने का? तो इसका ज़रूरत यही है कि हम लोग का जो टोटल इफिशिएंसी है वो बढ़ जाता है, ठीक है। अगला point, the horn is an acoustic transformer that provides impedance matching between relatively dense, dense diaphragm material and less dense air. तो जो हॉर्न होता है एक तरह का एकॉस्टिक ट्रांसफार्मर होता है। एकॉस्टिक मतलब क्या होता है? ध्वनि ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो हॉर्न जो होता है एकॉस्टिक ट्रांसफार्मर की तरह वर्क करता है, जिसका काम क्या होता है, जो भी डायफ्राम हम लोग यूज़ करेंगे और जो भी एयर होगा, ठीक है, जो डायफ्राम है और जो एयर है, इनके बीच में इम्पीडेंस मैचिंग प्रोवाइड करने का काम होता है हॉर्न का, ठीक है। अभी हम लोग इसका वर्किंग प्रिंसिपल समझते हैं तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि जो हॉर्न है उसका यूज़ क्यों कर रहे हैं। उसका यूज इसलिए कर रहे हैं कि जो डायफ्राम है, जो डायफ्राम मटेरियल है और जो एयर है, इन दोनों के बीच में इम्पीडेंस मैचिंग प्रोवाइड के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं हॉर्न का, ठीक है। इसके बाद अगला हम लोग समझते हैं horn acts as a high pass filter. तो जो हॉर्न होता है वो हाई पास फिल्टर की तरह काम करता है। हाई पास फिल्टर काम कहने का मतलब क्या है कि यहाँ से जो हाई फ्रीक्वेंसी वाले सिग्नल होते हैं, जो हाई फ्रीक्वेंसी होता है उसको पास कर देगा और जो लोअर फ्रीक्वेंसी होगा उसको वहीं पे ब्लॉक कर देगा। हॉर्न का काम यही होता है। तो हम लोग देखते हैं कि जो horn type loudspeaker होता है वो बहुत तेज़ी से आवाज़ सुनाई देता है और बहुत दूर तक सुनाई देता है। तो हाई पास फिल्टर की तरह वर्क करता है कौन? हॉर्न। अगला जो पॉइंट है, at high frequency distance of different points on the diaphragm from the horn will be equal. तो अगर हम लोग बात कर रहे हैं हाई फ्रीक्वेंसी पर, तो हाई फ्रीक्वेंसी पे क्या होता है कि जो हॉर्न है, हॉर्न से जो डायफ्राम है, तो ड्राई जो डायफ्राम हम लोग यूज़ कर रहे हैं उस पर, उसके डिफरेंट पॉइंट पर जो डिस्टेंस होगा, कहाँ से, हॉर्न से, वो इक्वल होता है, सेम होता है, जिसके कारण से phase difference and resultant cancellation. तो यहाँ से जो फेज डिफरेंस होता है और रिजल्टेंट होता है वो कैंसिल हो जाता है, कैंसिलेशन हो जाता है, तो ये इसका डिसएडवांटेज हो जाता है। तो इसी को, इसी को समाप्त करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, एक इस स्पेशल चैम्बर का यूज़ करते हैं, एक स्पेशल चैम्बर, अ, डिजाइन करते हैं, ठीक है। तो to combat Combat this difficulty special chamber have been designed. इस प्रकार की डिफ़िकल्टी को समाप्त करने के लिए हम लोग एक विशेष चैम्बर का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं इसका कंस्ट्रक्शन, इसका स्ट्रक्चर जो होता है, जो horn type loudspeaker है उसका स्ट्रक्चर कैसे होता है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल इसका स्ट्रक्चर है। यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका मैग्नेट है, ठीक है, एक मैग्नेट है यहाँ पे, और यहाँ पे जो येलो वाला दिखाई दे रहा है ये आपका डायफ्राम है, और यहाँ पे जो बूंदी बूंदी दिखाई दे रहा है ये आपका वॉइस कॉइल है, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया। ये आपका मैग्नेट है, उसके बाद ये आपका वॉइस कॉइल है, ये आपका डायफ्राम है, और यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका हॉर्न है, air trapped in the horn, ये आपका हॉर्न है यहाँ पे। इस, यह क्या है आपका हॉर्न का जो माउथ है ये है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, थ्रोट ऑफ हॉर्न, इसका जो मुंह है, जो थ्रोट है यहाँ पे है, और माउथ ऑफ जो हॉर्न है यहाँ पे है, ठीक है। तो ये तो सिंपल हो गया। अब हम लोग समझते हैं कैसे वर्क करता है। जो horn type loudspeaker है वो बहुत ही सिंपली वर्क करता है। एक बार आप समझ गए तो इसको एग्जाम में जरूर लिख पाएंगे। तो सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पे जो मैग्नेट है उसका कुछ अपना मैग्नेटिक फील्ड होता है, ठीक है। और जो यहाँ पे कॉइल हम लोग लगाए हैं उसमें करंट फ्लो करते हैं, वॉइस जो कॉइल है उसमें करंट फ्लो करते हैं। तो जैसे हम लोग जो कॉइल है उसमें करंट फ्लो करेंगे तो उसमें भी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगा, कॉइल में भी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगा। और हम लोग जानते हैं पहले से जो मैग्नेट हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसमें भी उसका मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो इन दोनों का जो वॉइस कॉइल है और जो मैग्नेट है, इन दोनों का जो मैग्नेटिक फील्ड है एक दूसरे को इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। तो एक दूसरे के इंटरेक्ट करने से क्या होता है कि जो यहाँ से कॉइल है वो मूव करने लगता है। तो हमने बेसिक में इसमें पढ़ा है कि जो कॉइल हम लोग यूज़ करते हैं वो मूविंग कॉइल होता है। तो यहाँ से इसका मैग्नेटिक फील्ड, जो मैग्नेट हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसका मैग्नेटिक फील्ड और जो कॉइल हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसका मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे को इंटरेक्ट करेगा। तो जैसे ही इंटरेक्ट करेगा तो यहाँ से जो मूविंग कॉइल है वो मूव करने लगेगा, ठीक है। तो मूविंग कॉइल से अटैच है क्या, डायफ्राम। तो मूविंग कॉइल जो मूव करेगा तो यहाँ पे जाहिर सी बात है कि जो डायफ्राम है वो भी वाइब्रेट करेगा, मतलब मूव करेगा, ठीक है। इस तरह से वाइब्रेट करेगा। तो जैसे ये इधर और इधर वाइब्रेट करेगा तो यहाँ से साउंड जाएगा कहाँ पे, इसमें, ठीक है। इस तरह से साउंड जाएगा। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ से बहुत पतला होता है, तो यहाँ पे सबसे पहले रेडिएट होता है इसके अंदर, ठीक है। तो इसको जो यहाँ पे हम लोग हॉर्न यूज़ कर रहे हैं तो जो साउंड होता है, जो साउंड यहाँ से जनरेट हो रहा है वो सबसे पहले इस हॉर्न में रेडिएट होता है। इस हॉर्न में बार बार रेडिएट होते फिर यहाँ पे जाता है कहाँ पे, एयर में। फिर जब बाहर निकलता है तो बाहर फिर रेडिएट होता है। यही होता है इसका वर्किंग प्रिंसिपल, बहुत ही सिंपल है।
अब हम लोग देखते हैं इसका एलिमेंट, जो horn type loudspeaker है उसका कौन-कौन सा एलिमेंट इसमें यूज होता है। तो सबसे पहला जो एलिमेंट है वो वॉइस कॉइल है। इसमें हम लोग वॉइस कॉइल का यूज़ करते हैं जो कि एक मूविंग कॉइल होता है। एक मैग्नेट का यूज़ करते हैं जो कि परमानेंट मैग्नेट होता है। एक डायफ्राम का यूज़ करते हैं, ठीक है, और एक एयर चैम्बर होता है और हॉर्न माउथ होता है। इन सारे एलिमेंट्स का हम लोग यूज़ करते हैं किसमें, horn type loudspeaker में। तो हमने बताया है पहले ही कि जो हॉर्न होता है एज ए वर्क करता है high pass filter, high pass filter की तरह वर्क करता है हॉर्न। तो इसकी हम लोग कट ऑफ फ्रीक्वेंसी की बात करें तो एफ सी इक्वल टू हो जाएगा V S into A upon two pi V. यहाँ पे वी एस क्या है, वेलोसिटी ऑफ साउंड, किस स्पीड से साउंड यहाँ पे जनरेट हो रहा है उसकी वेलोसिटी है, ठीक है, वी एस। और यहाँ पे क्या है, ए क्या है, area of cross section, cross section area है ए, ठीक है। और वी क्या है, वॉल्यूम है, ठीक है। ये तो ए कट ऑफ फ्रीक्वेंसी होता है। इसका ये फार्मूला आप लिख भी सकते हैं एग्जाम में, नहीं भी लिख सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको याद है तो लिख भी सकते हैं और नहीं भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो जो हॉर्न होता है वो हाई पास फिल्टर की तरह एक्ट करता है। अब हम लोग देखते हैं इसका वर्किंग प्रिंसिपल अगर एग्जाम में आ जाता है लिखने के लिए horn type loudspeaker को, तो कैसे लिखेंगे आप। पाँच छः लाइन में इसके वर्किंग इसके वर्किंग प्रिंसिपल को बहुत अच्छे तरह से डिफाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहला इसमें पॉइंट रहेगा flow current in voice coil. जो वॉइस कॉइल है उसमें हम लोग करंट फ्लो कराते हैं, देन जनरेट्स मैग्नेटिक फील्ड, तो उस जो, जो कॉइल है उसमें मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाती है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, magnetic field of magnet magnet and magnetic field of voice coil और इंटरेक्ट। तो जो मैग्नेट है उसका मैग्नेटिक फील्ड और जो कॉइल है उसका मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे से इंटरेक्ट होते हैं, ठीक है। इंटरेक्ट होने से क्या होता है, देन वॉइस कॉइल मूव, जो वॉइस कॉइल है वो मूव करने लगता है, ठीक है। वॉइस कॉइल क्या है, मूव करने लगता है। वॉइस कॉइल मूव करने से क्या मतलब होगा कि जो डायफ्राम है वो सीधे सीधे अटैच होता है मूविंग कॉइल से। तो जो वॉइस कॉइल मूव करेगा तो जाहिर सी बात है कि जो डायफ्राम है वो भी, उसमें भी वाइब्रेशंस आएंगे, वो भी मूव करने लगेगा। तो एंड वाइब्रेट्स डायफ्राम, तो जैसे ही वॉइस कॉइल मूव किया तो उसमें जो डायफ्राम अटैच है वो भी वाइब्रेट होने लगा। तो जैसे ही डायफ्राम वाइब्रेट होगा तो हम लोग को क्या मिलने लगेगा, साउंड जनरेट हो जाएगा। तो इसका वर्किंग प्रिंसिपल आप छः से सात लाइन में आसानी से लिख सकते हैं, बहुत ही ईजी है इसका वर्किंग प्रिंसिपल। अब हम लोग देखते हैं कि जो horn type loudspeaker है उसका एडवांटेज क्या है, ठीक है। इसका एडवांटेज क्या है, मोर इफिशियंसी। मैंने बताया है कि जो भी हम लोग हॉर्न का यूज़ कर रहे हैं, किस लिए हॉर्न का यूज़ कर रहे हैं, इसकी ओवरऑल इफिशियंसी को बढ़ाने के लिए, ठीक है। जो horn type loudspeaker है उसकी ओवरऑल जो इफिशियंसी है उसको बढ़ाने के लिए हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, हॉर्न का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद मोर साउंड पावर, जो इसकी साउंड पावर भी होती है वो अधिक होती है, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि जो horn type loudspeaker होते हैं वो ज़्यादा दूरी तक सुनाई देते हैं, ठीक है। इसके बाद इसके बाद हम लोग देखते हैं इसका डिसएडवांटेज। जो horn type loudspeaker है उसका डिसएडवांटेज क्या होता है, ठीक है, डिमेरिट इसका क्या होता है। Frequency response is more even, तो यही इसका डिसएडवांटेज है horn type loudspeaker का, कि जो इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होगा वो इवन नहीं होगा, अनइवन अनइवन होगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है। बहुत सारे जगह horn type loudspeaker का यूज़ करते हैं, आप प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। बहुत सारी जगह जहाँ पे लोग सभाएं होती हैं, जहाँ पे रैलियाँ होती हैं, वहाँ पे भी horn type loudspeaker का यूज़ करते हैं लोग, ताकि ज़्यादा दूर तक सुना आवाज़ को सुनाई दे, ठीक है। तो इसका जो एप्लीकेशन है वो पब्लिक एड्रेस सिस्टम, जिसको बोलते हैं पीए सिस्टम, तो पीए सिस्टम में भी इसका यूज होता है horn type loudspeaker का। फिर मेगा फोन्स में भी इसका यूज होता है, स्पोर्ट स्टेडियम में भी इसका यूज होता है, क्योंकि बहुत सारे वहाँ पे जनता इकट्ठा हुई होती है, जो भी फ़ैन होते हैं ज़्यादा इकट्ठा हुए हुए रहते हैं, तो आवाज़ सही से सुनाई देने के लिए वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं क्या, horn type loudspeaker. कभी कभी देखते हैं जब टीवी में जब भी प्रचार आता है तो देखते हैं कि वहाँ पे जो स्टेडियम है वहाँ पे कभी कभी गाना चलता है, ठीक है, तो वहाँ पे भी जो horn type loudspeaker है वो लगा होता है। इसके बाद सिनेमा थिएटर में भी लगा होता है, क्योंकि वहाँ भी भीड़ ज़्यादा होता है तो आवाज़ अच्छे से सुनाई दे और दूर तक सुनाई दे, इसलिए वहाँ पे सिनेमा जो थिएटर होते हैं वहाँ पे भी horn type loudspeaker लगे होते हैं, ठीक है। तो ये सारे होते हैं इसके एप्लीकेशन। इसके बाद हम लोग देखते हैं जी horn type loudspeaker है उसका कैरेक्टरिस्टिक कौन कौन सा है, ठीक है। तो पहला जो इसका कैरेक्टरिस्टिक है वो एफिशिएंसी है। तो हॉर्न टाइप जो loudspeaker होता है उसकी जो एफिशिएंसी होती है वो मोर देन चालीस परसेंट होती है, चालीस परसेंट से इसकी एफिशिएंसी अधिक होती है, ठीक है। इसका जो एस एन आर है, सिग्नल टू नॉइज रेशियो है, वो मोर देन चालीस डी बी होता है, फोर्टी डी बी होता है इसका S N R, signal to noise ratio, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि कोई भी डिवाइस है, कोई भी अगर loudspeaker है तो उसका एस एन आर जितना हाई होगा वो उतना ही अच्छा होगा, ठीक है। इसके बाद non linear distortion less than five percent, तो जो horn type loudspeaker होता है उसका जो नॉन लीनियर डिस्टॉर्शन होता है वो लेस देन होता है पाँच परसेंट, पाँच परसेंट से कम ही होता है, फाइव परसेंट से कम होता है क्या, नॉन लीनियर डिस्टॉर्शन। इसी नॉन लीनियर डिस्टॉर्शन को हम लोग बोलते हैं एम्पलीट्यूड डिस्टॉर्शन, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट है input input impedance. Input impedance होता है नियर अबाउट फिफ्टीन ओम। तो जो हम लोग यूज़ करते हैं horn type loudspeaker, उसका जो इनपुट इम्पीडेंस होता है वो नियर अबाउट होता है फिफ्टीन ओम के, ठीक है। इसके बाद अगला जो टॉपिक है वो डायरेक्टिविटी है। तो जो भी horn type loudspeaker है उसका जो कैरेक्टरिस्टिक है उसमें जो इसकी डायरेक्टिविटी होती है वो डिफरेंट होती है, डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के लिए डिफरेंट होती है। अगर फिर हाई फ्रीक्वेंसी की बात करें तो इसकी डायरेक्टिविटी अलग होगा, लो लो की बात करें, लो फ्रीक्वेंसी रेंज की बात करें तो इसकी जो डायरेक्टिविटी होगी दूसरी होगी, मीडियम फ्रीक्वेंसी के लिए अलग होगी, ठीक है। तो डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी पे, किस फ्रीक्वेंसी रेंज का है, ठीक है, इसकी डायरेक्टिविटी उस पर डिपेंड करता है। अगला कैरेक्टरिस्टिक फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स। तो इसका जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है 25 हर्ट्ज से 10 किलो हर्ट्ज के बीच में इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स अच्छा आता है, फ्लैट आता है, ठीक है, नियर अबाउट है। तो जो horn type loudspeaker है उसका जो कैरेक्टरिस्टिक है लास्ट में फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स किस रेंज में फ्लैट आता है horn type loudspeaker में, 25 हर्ट्ज से 10 किलो हर्ट्ज के बीच में इसका जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है वो फ्लैट आता है। तो ये सारे होते हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक, किसके, horn type loudspeaker के। तो I hope यह Video Lecture आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि horn type loudspeaker क्या होता है, इसका बेसिक नॉलेज क्या होता है, इसका कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, कैसे वर्क करता है, इसका कैरेक्टरिस्टिक कितना होता है, कौन कौन से इसके कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, इसका एडवांटेज क्या है, इसका डिसएडवांटेज क्या है, इसका एप्लीकेशन कहाँ पे है, ठीक है। इन सारे टॉपिक को बहुत आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का Video Lecture आगे भी आता रहेगा। और वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा तो वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनका भी हेल्प हो सके। तो तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद।